Hello friends, welcome to knitting and crochet by Neenu. Today's video is about a jacket. जो आज की वीडियो में एक जैकेट आपको बनाने बता रही हूँ कि जैकेट कैसे बनाएं। सिंपल है, बिल्कुल सिंपल और बहुत ही अच्छी लगती है। आप एक बार बना के देखिए। सिंपल भी है ये देखिए, और बनाने और बनने के बाद बहुत अच्छी लगती है। आप इसको किसी भी ड्रेस के साथ पहन सकते हो। ये देखिए, किसी भी ड्रेस के साथ मैंने इसको बनाया white colour plus royal blue colour के साथ। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको मेरे बताने का तरीका कैसा लग रहा है। और अगर आप और भी कोई प्रोजेक्ट सीखना चाहते हो, कोई जैकेट, कोई कार्डिगन, कुछ भी, तो आप मेरे को प्लीज़ बताइए, मैं आपको आपके लिए वो पैटर्न लेके आऊँगी, फुल ट्यूटोरियल जो भी आप सीखना चाहते हो, कोई डिज़ाइन क्रोशिए का हो, knitting का हो, कोई भी पैटर्न आप मेरे को बताइए, मैं आपको वो फुल ट्यूटोरियल आपको बताऊंगी। चलो फ्रेंड्स, अब वीडियो शुरू करते हैं। ये मैं अब आपको इसका बनाने का तरीका बताने जा रही हूँ कि ये मैंने कैसे बनाई है। फ्रेंड्स, इसको मैंने यहाँ से स्टार्ट किया बॉर्डर। ये देखिए, बॉर्डर के मैंने डिज़ाइनर फंदे डाले हैं। ये देखिए, मैं डिज़ाइनर फंदे प्रेफर करती हूँ, आप कोई भी फंदे डाल सकते हो। आपने अभी तक मेरी वीडियो देखी होगी जिसमें भी मैंने तकरीबन सभी में डिज़ाइनर फंदे डाले हुए हैं। डिज़ाइनर फंदे मैंने आपको बनाने भी बताए हैं कि कैसे इसको आप डाल सकते हो, बड़े ही इजी हैं। अगर आपने अभी तक वो मेरी वीडियो नहीं देखी तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मैंने फंदे रखे हैं, ये जो मैंने साइज़ बनाया है ना, ये वाला साइज़, ये एल साइज़ है, एल साइज़ है। और जो कि एल साइज़ आपको पता ही है कि किस किस के आ सकता है ना। एल साइज़ में मैंने बनाई है, मैं आपको पूरी एल साइज़ का पूरा बताऊंगी कि एल साइज़ के लिए कितने फंदे डालने हैं। अगर आप इससे बड़ा साइज़ बनाना चाहते हो, छोटा बनाना चाहते हो, तो आप मेरे को कमेंट में पूछिए, मैं आपको उसका भी पूरी डिटेल बता दूंगी। पर मैं साथ साथ आपको वीडियो में भी बताती जाऊंगी कि अगर इससे आपने बड़ा बनाना तो आप क्या करें। देखिए, मैंने यहाँ पे रखे फिफ्टी फंदे, फिफ्टी फंदे रख के मैंने बॉर्डर बुना। बॉर्डर बुना मैंने एक इंच, एक इंच बॉर्डर बुनने के बाद मैंने यहाँ पे फंदे किए सिक्सटी, फिफ्टी फंदे नीचे ऊपर सिक्सटी किए और बॉर्डर मैंने एक उल्टा और एक सीधा ऐसे करके ये जो रिब्स बनती है, ये देखिए ऐसे बना हुआ है। देखिए, ये देखिए ऐसे बॉर्डर मैंने बुना बारह नंबर की सिलाई पे, ऊपर मैंने लगाई दस नंबर की सिलाई। और ये जो मैंने वूल ली है, ये गंगा वूल है वर्धमान की, उसमें ये पूरा मैंने प्रोजेक्ट बनाया हुआ है। और इसमें लगने वाली वूल है जो वाइट वूल है वो नियर अबाउट टू एट्टी ग्राम लगी है, और जो ये रॉयल ब्लू कलर की वूल है ये मैंने फिफ्टी ग्राम।
फ्रेंड्स 50 फंदे नीचे से डाल डाल के ऊपर 60 फंदे करने के बाद 10 नंबर की सिलाइयाँ लगाने के बाद मैंने इसकी लेंथ पूरी की है। दोनों साइड से सेम ही बुनी हुई है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। इधर भी 50, इधर भी 50 और ऊपर इधर भी 60 की है और इधर भी 60 की है। और जो इसकी लेंथ है, मैंने क्योंकि मैंने ये एल साइज़ बनाया है तो इसकी लेंथ मैंने रखी हुई है 18 इंच। यहाँ तक इसकी लेंथ 18 इंच है, यहाँ तक, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक इसकी लेंथ 18 इंच है। मैंने यहाँ पे 18 इंच कर लिया। 18 इंच करने के बाद मैंने यहाँ पे देखो क्या किया, यहाँ पे फिर मैंने इसके शोल्डर की कटिंग की है। शोल्डर की कटिंग मैंने कैसे की है ये देखिए, मैंने इसकी शोल्डर की कटिंग थोड़ी डीप की है। मैंने यहाँ पे की है फाइव थ्री टू वन, देखिए फाइव थ्री टू वन। आप अपने हिसाब से फोर थ्री टू वन भी कर सकते हो, पर मैंने इस यहाँ पे थोड़ी फाइव थ्री टू वन की है। करने के साथ ही मैंने इसके साथ ही यहाँ पे वी शेप का, क्योंकि मैंने ये देखिए वी शेप का बनाया ना, ये देखिए, तो मैंने इसके साथ ही इसके गले की घटाई शुरू कर दी है। जैसे मैंने शोल्डर की कटिंग शुरू की, साथ ही मैंने गले की फर्स्ट में मैंने दो फंदे इकट्ठे घटाए, दो फंदे इधर दो फंदे इधर इकट्ठे घटाए मैंने दो फंदे फर्स्ट लाइन में। ध्यान रखिए आप, फर्स्ट लाइन में दो फंदे इकट्ठे घटाए। उसके बाद मैंने हर एक सिलाई छोड़कर एक एक फंदा घटाया हुआ है। देखिए कितनी अच्छी इसकी वी शेप आई है, ये देखिए। अगर आप ही ऐसे ही घटाओगे तो आपका गला बड़ा ही अच्छा बनता है। ये देखिए, और यहाँ पे मैंने जो फंदे रखे हैं ट्वेंटी टू, ये मेरे ट्वेंटी टू फंदे हैं। ट्वेंटी टू फंदे रख के रखे मैंने, बाकी जितने भी फंदे थे सभी मैंने एक सिलाई छोड़कर एक ऐसे करके मैंने पूरे घटा दिए। बस आप ऐसे घटाते जाइए। अगर आपको लगे कि आपके फंदे पहले कम होने लगे हैं तो आप हर फोर्थ रो पे भी इसको कर सकते हो, पर अगर आप ऐसे करोगे तो आराम से हो जाएगा। फ्रेंड्स देखिए ये यहाँ तक पूरी बन गई। अब मैं आपको इसकी बैक साइड बताती हूँ कि बैक साइड मैंने कैसे बनाई है। फ्रेंड्स बैक साइड के भी मैंने नीचे सिक्सटी फंदे रखे, बॉर्डर बुना एक इंच, उसके बाद यहाँ पे मैंने वन ट्वेंटी फंदे किए। वन ट्वेंटी फंदे करने के बाद वही सेम लेंथ कर ली जो आगे की है फ्रंट साइड की, और सेम वैसे ही यहाँ पे मोटे की कटाई डाल दी, पाँच तीन दो एक। उसके बाद यहाँ पे ट्वेंटी टू फंदे रखी है, रख के बाकी सभी को यहाँ पे मैंने बंद कर दिया। ट्वेंटी टू फंदे रख के बाकी बंद कर दिया। फिर दोनों साइड्स को आपस में यहाँ से जोड़ लिया, दोनों को, इसको और इसको दोनों को जोड़ लिया। ये देखिए ऐसे ये हो गया। और उसके बाद फिर मैंने इसकी पट्टियाँ अलग बुनी है, और पट्टियाँ देखिए मैंने कैसे बुने, इसकी अलग बुनी है। अलग बुन के मैंने पट्टी इसके साथ में स्टिच की, क्योंकि मैंने इसकी पट्टी रॉयल ब्लू कलर में बुनी है।
और ये देखिए इसके जो मोटे हैं वो भी मैंने रॉयल ब्लू कलर में बुने हैं। ये देखिए मैं आपको बताती हूँ। मैंने इसके शोल्डर के 120 फंदे, शोल्डर के 120 फंदे उठाए, फिर मैंने बॉर्डर बुना। बॉर्डर बुनना जब मैंने 120 फंदे उठाए उसके बाद देखिए मैंने क्या किया, ये देखिए ध्यान से, ये देखिए मैंने हर सिलाई में एक एक फंदा इसका घटाती गई। ये देखिए, ये देखिए आप, इधर भी एक, इधर भी एक, इधर एक, इधर एक, इधर एक, हर सिलाई में एक एक फंदा घटाती गई मैं। 120 फंदे रखे, एक हर सिलाई में एक एक फंदा घटाने के बाद फिर मैंने ये सभी फंदे एक साथ बंद कर दिए। ये देखिए ये एक एक फंदा जो हम घटाते हैं इसका फ़ायदा ये होता है कि इससे ना शोल्डर की शेप बड़ी अच्छी आती है। ये देखिए आप, यहाँ से ये इकट्ठा नहीं होता ना इस पर कोई बल पड़ेगा, शेप बड़ी अच्छी आती है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी शेप अच्छी आती है जो अगर हम इसके फंदे यहाँ पे एक एक करके घटाते हैं तो यहाँ से ये देखिए, बस यही फ़ायदा है ये जो हमने फंदे घटाए इसका। उसके बाद सभी फंदे बंद कर देने, ऐसे ही दूसरा शोल्डर बन बन जाएगा। और उसके बाद हमने पट्टियाँ बुन देनी है। इसकी पट्टी मैंने रॉयल ब्लू कलर की बुनी है। मैंने यहाँ से स्टार्ट करके बुननी शुरू की और साथ साथ मैंने इसको अटैच करती गई और पूरी बुनने के बाद फिर मैंने इसको आपस में जोड़ दिया। फ्रेंड्स, ऐसे ये जैकेट मैंने बनाई है, आप बनाकर देखो, बड़े ही अच्छी लगती है। बुनने के बाद आप इसको किसी भी ड्रेस के साथ पहन सकते हो, सूट के ऊपर पहनो, जीन के ऊपर पहनो, और इसको कोई भी पहन सकता है। ये नहीं कि इसको जेंट्स नहीं पहन सकते, इसको जेंट्स भी पहन सकते हैं, लेडीज़ भी पहन सकती हैं, गर्ल्स भी पहन सकते हैं, बॉयज़ भी पहन सकते हैं। बल्कि एक ही जैकेट आप घर में, आपके घर में सभी इसको यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये वीडियो आप बताना कि आपको कैसी लगी है। कल मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thanks for watching my video. कल एक नई वीडियो के साथ मैं आपको फिर मिलती हूँ। अगर आपने अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए और आप कमेंट करके बताइए कि आपको कैसे लग रहा है।